Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. मेरे सभी सब्सक्राइबर और व्यूवर्स को मेरी तरफ से जय माता दी। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नवरात्रों में सिर्फ एक चीज माँ के श्री चरणों में चढ़ा दीजिए, सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। नवरात्रि एक ऐसा पर्व है जो कि हिंदू धर्म ग्रंथों और पुराणों में माता की आराधना के लिए सर्वश्रेष्ठ माना गया है। नवरात्रों में भक्त माता की आराधना से उन्हें प्रसन्न कर मनवांछित फल प्राप्त करते हैं। नवरात्रि के नौ रातों में तीन हिंदू देवियों माँ पार्वती, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती जी के नौवें स्वरूप नवदुर्गा की पूजा की जाती है। ये माना जाता है कि नवरात्रों में माँ की शक्तियां धरती पर सबसे ज्यादा बरसती हैं। तो इसलिए आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ऐसी एक चीज जो माँ के श्री चरणों में आप नवरात्रों में किसी दिन भी चढ़ा दीजिए और मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। वो कौन सी एक चीज है? वो है त्रिशूल, माँ का त्रिशूल। आप मार्केट से माँ का त्रिशूल ले आइए। माँ का त्रिशूल किस चीज का होना चाहिए? आप चाहें तो अपनी श्रद्धा से सोने का, चांदी का, पीतल का या तांबे का किसी भी चीज का ले आइए। हाँ, बस वो कागज या लकड़ी या मिट्टी का नहीं होना चाहिए। इसके बाद इसे आपने स्थापित कैसे करना है माँ के श्री चरणों में? आपने इसे कच्ची लस्सी यानी कि थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा पानी मिक्स करके जो कच्ची लस्सी तैयार होती है उससे उस त्रिशूल को धोकर माँ के श्री चरणों में सूरज डूबने से पहले चढ़ा देना है और अपनी मनोकामना जो है वो मांग लेनी है। ऐसे ही आपने रोज अपनी मनोकामना को मांगना है। ये एक चीज माँ के श्री चरणों में चढ़ाने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिएगा और दूसरों के साथ जरूर शेयर करिएगा ताकि दूसरे भी इसका लाभ ले सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।